हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज बनाने जा रही हूँ एक और नई डिजाइन के Ladies Socks। इसको आप गर्ल्स के लिए भी बना सकते हैं। और देखिए इसको हमने Thumb Socks बनाया है, आप इसको स्लीपर पे भी पहन सकते हैं। और देखिए यहाँ पे हमने एक दो तीन चार पाँच पाँच फ्लावर यहाँ डाले हैं और पांच यहाँ डाले हैं। ये बिल्कुल अलग तरीके का बनके कंप्लीट हुआ है। और अगर आप एक फ्लावर और डाल देंगे तो आपका बड़ा साइज इससे बन जाएगा और एक कम कर देंगे तो छोटा साइज बन जाएगा। ये हमारा छः और सात नंबर के लिए बना है। बूल हमारी थोड़ी सी मोटी है, वर्तमान की बूल है। और देखिए बेस का भी फिटिंग काफ़ी अच्छा आया है, कहीं भी इसमें लूज नहीं हो रहा है, एकदम फिटिंग के साथ बना है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिएगा। बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और देखिए मैंने यहाँ पे टेन नंबर सिलाई ली है और बूल को डबल करते हुए ऐसे हमने फंदे डाले हैं। फंदे आप किसी भी तरीके के ले सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे दो फंदे हो गए, ये तीन चार पाँच छ सात आठ, इस तरह से हम पचास फंदे ले लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे हमने पचास फंदे लिए हैं। और अगर आपकी बूल ज़्यादा पतली है तो आप पचपन फंदे ले सकते हैं और मोटी, ज़्यादा मोटी है इससे देखिए तो आप पैंतालीस फंदे ले लीजिए। तो यहाँ की फिटिंग आपकी बिल्कुल क्लियर आ जाएगी। अगर मीडियम है तो आप पचास फंदे से ही स्टार्ट कीजिए, क्योंकि जो नंबर का साइज होगा वो आपका इन चीज़ों से बढ़ेगा। या फिर आप ये फ्लावर इतना ही डालिए, यहाँ पे थोड़ा सा रो और बढ़ा दीजिए। जैसे हमने छह रो डाली हैं ये उल्टे उल्टे की, आप यहाँ पे दस रो कर लीजिए, आठ रो कर लीजिए, इस तरह से बना लीजिए। तो देखिए फर्स्ट रो हम उल्टा बुनेंगे, दोनों तरफ से उल्टा बुनते हुए हम यहाँ पे बॉर्डर बनाएंगे इसका। ये देखिए ऐसे इधर से भी हम उल्टा बुनेंगे और उधर से भी उल्टा बुनेंगे, दोनों तरफ से उल्टा बनाते हुए यहाँ पे हम इस तरह की तीन गांठ स्टिच आने तक हम इसे बनाएंगे। देखिए ऐसे यहाँ पे एक दो तीन, दोनों तरफ की छह रो तो हम बना लेते हैं, फिर दिखाते हैं आपको। ये देखिए पचास फंदे डालने के बाद हमने तीन रो उल्टी उल्टी बना ली हैं, एक दो तीन, तीन इधर से और तीन इधर से, दोनों तरफ की छह रो बनाई हैं। और देखिए अब मेरे पास यहाँ पे पचास फंदे हैं, जिसमें से हम बीस फंदे इधर रखेंगे, बीस इधर और दस में बीच में डिजाइन डालेंगे। तो यहाँ से देखिए अब हम ये सेकंड कलर को ऐड कर लेंगे। तो आप इसमें चाहे तो नॉट लगा सकते हैं या फिर ऐसे। ये देखिए यहाँ से एक दो तीन इसको हम साथ में ले जाएंगे। चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस। ये देखिए बीस फंदे हमने यहाँ पे बना लिए। अब देखिए दस फंदे बीच में हम रखेंगे, उसमें हम डिजाइन स्टार्ट कर रहे हैं। तो देखिए एक फंदा हमने उतार लिया। अब इस वाले फंदे को हम यहाँ से नहीं बुनेंगे, एक रो नीचे से फ्लावर बनाएंगे इसमें हम। तो देखिए एक बार हमने ऐसे बुना, थोड़ा सा हम लूज छोड़ेंगे इसको, एक बार ऐसे उनको घुमा लिया तो दो फंदे हो गए। अब देखिए तीन, और एक बार और घुमाएंगे चार, अब वापस इसको बुनेंगे पाँच। तो देखिए एक फंदे से हमने पांच फंदे बनाए। अब हम इसको छोड़ देंगे और देखिए ये देखिए एक फंदा हमने फिर से उतार लिया। तो यहाँ पे देखिए एक और दो और तीन, तीन फंदे हो गए। अब हम चार फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार। ये देखिए इस तरह से चार मैंने सीधे बुन लिए। अब हम इसी को रिपीट करेंगे, ये वाला फ्लावर हम फिर से बनाएंगे। यहाँ से हमने एक फंदा उतारा। अब यहाँ पे देखिए एक रो नीचे से एक, इस पे ऊन लपेट लेंगे, दो बुन लेंगे, तीन, वापस लपेटेंगे, चार और बुनेंगे पाँच। तो देखिए ये पांच फंदे हो गए। अब इसको हम छोड़ देंगे। अब एक फंदा हम यहाँ पर भी उतारेंगे। तो देखिए यहाँ से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और दस, दस फंदे जो हमने लिए थे वो हमने ऐसे कर लिए। अब यहाँ के बीस फंदे हम सीधे बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस और बीस। ये देखिए अब देखिए यहाँ से हम पलट लेंगे, यहाँ तक हम उल्टे बुनेंगे फंदे। ये देखिए ये बीस फंदे जो हैं, एक उतार लिया, उन्नीस फंदे हम उल्टे बुनेंगे ऐसे।
ये देखिए यहाँ पे 19 फंदे हमने बना लिए, एक उतार लिया था तो 20 टोटल। अब इस वाले फंदे को हम फिर से उतार लेंगे। अब बूल को हम ऐसे करेंगे और ये वाले फंदे जो है एक एक करके पांचों हम सीधे बुनेंगे ऐसे। ये फ्लावर वाले फंदे हैं उनको हम सीधा बना रहे हैं। देखिए 3 और 4, देखिए 5, पांचों बनाने के बाद बूल अपने तरफ करेंगे, इसको हम ऐसे फिर से उतार लेंगे और ये वाले 4 फंदे हम उल्टे बना लेंगे ऐसे देखिए, और इसको हम वापस उतार लेंगे। बूल को फिर से ऐसे करके 5 फंदे सीधे, 2 3 4 और 5, बूल अपने तरफ, इसको हम उतार लेंगे और ये वाले फंदे हम उल्टे बनाते हुए कंप्लीट करेंगे लास्ट तक। ये देखिए उल्टी रो हमने कंप्लीट कर ली, लास्ट का फंदा भी बुन लिया। अब देखिए इस तरह से ये हमारी डिजाइन दिखेगी। अब यहाँ से हम फिर से ये मैरून वाला कलर ऐड कर लेंगे। तो यहाँ से देखिए इस रो में ना हम कोई फंदा बढ़ाएंगे और ना घटाएंगे, सिंपल इनको बुनना है ऐसे। उतारे हुए फंदे जो आगे हैं मैरून कलर के वो भी हम सीधा बना लेंगे। 20 फंदे ये पहले बुनेंगे। ये देखिए, ये देखिए ये वाला फंदा भी हमने ऐसे बुन लिया, इनको भी ऐसे बुनेंगे। तो देखिए यहाँ पे ये फ्लावर इस तरह से बन के कंप्लीट हो जाएगा। ये देखिए इसको भी हमने सीधा बना लिया और ये फंदे जो हैं उनको भी, यानी कि पूरी रो हमें सीधा बुनते हुए जाना है लास्ट तक। ये देखिए ऐसे, ये देखिए इसको भी अब यहाँ से हम लास्ट तक बना लेते हैं। ये देखिए लास्ट तक हमने सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लिए रो। अब इधर से हम इस फंदे को ऐसे उतार लेंगे और उसके बाद हम सारे फंदे उल्टे बुनते हुए जाएंगे आगे के लास्ट फंदे तक। यहाँ पे उल्टी रो हमने लास्ट तक कंप्लीट कर ली। अब देखिए यहाँ से ये देखिए दो रो मेहरून कलर की आ गई हैं। अब देखिए हम फिर से वाइट कलर को लगाएंगे और यहाँ पे सेंटर वाले फंदे पे हम यहाँ पे फ्लावर डालेंगे। तो पहले हमने 20 फंदे बुने थे, अब हम 22 फंदे बुनेंगे। इस तरह से फंदे ऐड होते जाएंगे। तो यहाँ से देखिए एक वाइट कलर को ऐड कर लिया, 2 3 4 5 6 सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस। ये देखिए बीस फंदे पहले हमने बुने थे। अब हम एक ये वाला फंदा और एक आगे से, क्योंकि हमें सेंटर वाले फंदे पे डिजाइन डालनी है, तो यहाँ पे देखिए इक्कीस और बाईस, इस रो में हमने बाईस फंदे ये देखिए बना लिए। अब देखिए इस फंदे को हम उतारेंगे और देखिए ये सेंटर वाला जो फंदा है इसमें हम एक रो नीचे से फ्लावर डालेंगे। ऐसे एक बार बुना, ऐसे लपेट लिया दो, फिर, फिर से उसी जगह से बुन लिया तीन, वापस लपेटा चार, फिर से बुना पाँच, फिर से छोड़ देंगे हम इसे। अब देखिए इस वाले फंदे को हम उतारेंगे। देखिए दो फंदे हमारे इस तरफ ऐड हो गए और दो इधर हो गए, तो सेंटर वाले फंदे पर हमने ये फ्लावर बना दिया। अब देखिए यहाँ से हम पहले हमने यहाँ पे चार फंदे बुने थे, अब दो फंदे इधर के ऐड होंगे और दो इधर के होंगे इस वाले फ्लावर के, तो यहाँ पे आठ फंदे हो जाएंगे। ये देखिए दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। ये देखिए आठ फंदे हमने सेंटर में बुन लिए। अब देखिए इस वाले को हम उतारेंगे और इस पे एक रो नीचे से फ्लावर बनाएंगे। ऐसे एक बार बुना, लपेट लिया दो, बुन लिया तीन, फिर से लपेटा चार और बुना पाँच, एक फंदे से पांच फंदे। अब इसको हम ऐसे उतार लेंगे। अब इधर के बाईस फंदे हम सीधा बुन लेंगे और देखिए ये बाईस फंदे बनाने के बाद उल्टी रो में हम यहाँ तक उल्टे बना लेंगे। तो इतना करके फिर दिखा, ये देखिए यहाँ से सीधी तरफ से हमने ये फंदे बना लिए, उल्टी रो में हमने ये बाईस फंदे बना लिए। अब देखिए हम यहाँ पे आ गए हैं उल्टी रो में, तो इसको हम फिर से उतार लेंगे, बूल को ऐसे करेंगे और ये पांच फंदे हमें सीधे बुनने हैं। दो, तीन, चार और पाँच। ये देखिए बूल अपने तरफ करेंगे, इस फंदे को उतार लेंगे और यहाँ पे आठ फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। अब इस फंदे को हम ऐसे उतार लेंगे, बूल को ऐसे करेंगे, यहाँ से पांच फंदे सीधे, दो, तीन, चार और पाँच, बूल अपने तरफ इसको उतार लेंगे। यहाँ से बाईस फंदे उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे लास्ट तक। ये देखिए उल्टी रो हमने कंप्लीट कर ली। अब देखिए हम फिर से यहाँ से मैरून कलर से दो रो बना के कंप्लीट करेंगे, एक इधर से सीधी और उधर से उल्टी। सारे फंदे हम सीधे सीधे इधर से बुनेंगे और उधर से उल्टे उल्टे बुनेंगे।
ये देखिए इस तरह से। तो ये रो हम कंप्लीट कर लेते हैं, उल्टी रो पूरा उल्टा बना लेते हैं। यहाँ पे दो सलाई हमने मेरून कलर से कंप्लीट कर ली। अब देखिए हम इसी तरीके से इसकी लंबाई को पूरा करेंगे। देखिए पहले हमने यहाँ पे 20 फंदे बुने, फिर ये 22 फंदे बुने, अब 24 फंदे बुनेंगे। उसके बाद हम फ्लावर डालेंगे और यहाँ पे देखिए यहाँ पे चार फंदे थे, अब आठ हो गए। अब की बार यहाँ पे बारह फंदे हो जाएँगे। यहाँ पे चार फंदे ऐड होते हैं और इस साइड में दो फंदे ऐड होते जाएँगे, इधर भी दो फंदे। तो सेंटर वाला ये आपका फंदा आता जाएगा, इधर को दो हो जाएँगे, दो इधर को हो जाएँगे। तो इस तरह से बीच में चार हो जाएँगे, दो इसके और दो इसके। तो इस तरह से हम इसकी लंबाई को पूरा कर लेते हैं। ये दो सलाइयाँ आपको सिंपल बुननी है और जब वाइट कलर का कलर लगाएँगे तो हमें ये फ्लावर बनाने हैं। तो इस तरह से हम कर लेते हैं, फिर दिखाते हैं। ये देखिए यहाँ पे इसकी लंबाई हमने पूरी कर ली और देखिए पांच फ्लावर डाल लिए हैं, एक दो तीन चार पाँच, और दो रो ये मैरून से बना ली हैं, इधर से सीधी और उधर से उल्टी, जैसे हम यहाँ पे ये सब में बना रहे थे। तो यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार पाँच, पाँच वाइट की पड़ी हैं, पांच ही फ्लावर पड़े हैं। अगर आपको इससे एक नंबर बड़ा चाहिए तो आप एक फ्लावर और बढ़ा दीजिए, एक एक फ्लावर, और अगर छोटा चाहिए तो एक फ्लावर कम करके इसको छोटा कर सकते हैं। अब देखिए मेरे पास टोटल इसमें नब्बे फंदे हैं। नब्बे में से हम सिर्फ पैंतालीस फंदे बुनेंगे, पैंतालीस फंदे हम अभी ऐसे ही छोड़ देंगे। तो देखिए हम यहाँ से एक फंदा उतारेंगे, बूल अपने तरफ करके उल्टा उल्टा बुनेंगे जैसे हमने यहाँ पे बनाया है। ये देखिए तो यहाँ से हम आगे तक पैंतालीस फंदे बनाते हैं। ये देखिए इस तरह से हमने इसमें पैंतालीस फंदे बुन लिए हैं। अब हम यहीं से पलट लेंगे, इन पैंतालीस फंदों को अलग से बुनेंगे। अब हम यहाँ पे अंगूठा और उंगलियां बनाएंगे। तो देखिए यहाँ से पलट के इसको हम उतारेंगे और यहाँ से हम यही पैंतालीस फंदे बुनते हुए जाएंगे और यहाँ पे देखिए छह रो बना के कंप्लीट करेंगे। तो हम दोनों तरफ से उल्टा बनाते हुए यहाँ पे छह रो बुन लेते हैं। देखिए सिर्फ ये पैंतालीस फंदे हमें अभी बनाने हैं, इधर के लिए फिर हम अलग से बुल को ज्वाइंट करेंगे जब हम आपको दिखाएंगे। ये देखिए यहाँ पे पांच रो मैंने बना ली हैं, एक दो तीन चार पाँच। अब छठवीं रो पे हूं मैं, जहां से हम ये फंदे बंद करेंगे उल्टे तरफ से। तो ये देखिए टोटल ये दस रो दोनों तरफ की आ गई हैं मेरे पास और दो पहले से थी, तो बारह रो दोनों तरफ की हो गई हैं। अब यहाँ से हम ये फंदे देखिए बंद कर देंगे ऐसे। इन फंदों को ज़्यादा टाइट बंद नहीं करना है, थोड़ा सा लूज करके, बहुत ज़्यादा लूज भी नहीं, मीडियम ऐसे दो का एक करते हुए हम सारे फंदे बंद कर लेंगे ऐसे। देखिए तो हम कर लेते हैं। ये देखिए इस साइड के हमने फंदे बंद कर लिए। अब देखिए हम यहाँ से वूल को ऐड करेंगे और यहाँ से देखिए जितनी रो हमने इधर बनाई है उतनी ही रो हम इस साइड में बना के और इसको क्लोज कर देंगे, सारे फंदे बंद कर देंगे। जैसे हमने यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार पाँच, पाँच रो बनाने के बाद, यानी कि दोनों तरफ की दस रो बनाने के बाद हमने ये फंदे बंद किए हैं। तो सेम ऐसे ही हम इसको बना के कंप्लीट कर लेते हैं, फिर आगे का आपको दिखाते हैं। ये देखिए इधर भी मैंने इसको बना के कंप्लीट कर लिया। अब देखिए इसकी हम सिलाई करेंगे, तो सिलाई करने के लिए सीधा साइड है वो हम अंदर कर देंगे। और देखिए यहाँ से लेके पहले हम यहाँ से ऊपर के साइड से सिलाई करते हुए जाएंगे यहाँ तक, एड़ी तक। एड़ी से लेके फिर हम यहाँ इतना सिलेंगे जितना ये ऐसे करके, ये देखिए यहाँ से थंब और ये देखिए अलग-अलग सिलेंगे उंगलियां। तो हम यहाँ से पहले शुरू करते हैं। ये देखिए यहाँ पे अच्छे से ये धागा हम दबाते हुए जाएंगे ताकि ये दिखाई ना दे सीधे साइड। और देखिए इस तरह से हम रो मिलाते हुए जाएंगे। देखिए यहाँ से यहाँ से तक पकड़ लेंगे ऐसे। अब यहाँ से देखिए जो जैसा कलर है वहीं से हम ये देखिए, ये देखिए अब यहाँ से लेके देखिए इतना हम ऐसे देखिए ऐसे नाप लेंगे, इतना यहाँ से और ऐसे करके यहाँ से, तो इतना हम यहाँ से ऐसे नीचे सिल लेते हैं, फिर दिखाते हैं। ये देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक हमने सिलाई लगा ली है। अब देखिए इन दोनों को हम अलग-अलग सिलेंगे। तो पहले हम इस साइड का सिलते हैं, एक बार यहाँ पे हम पक्का कर देंगे ताकि यहाँ से खिंचाव पड़ने पे ये खुले नहीं। ये देखिए ऐसे करके हम यहाँ पे अच्छे से टाँक देंगे। ये देखिए अब इसको हम यहाँ से ऐसे सिलेंगे। देखिए इस तरह से। यहाँ पे हम इसे पक्का करके इस बूल को कट कर देंगे बाद में। अब देखिए ये वाली बूल हमारे पास एक्स्ट्रा है तो इसी में से हम धागा डाल लेते हैं। ये देखिए अब इसको हम ऊपर के साइड से ही सिल देंगे क्योंकि ऊपर धागा है इसमें। ऐसे देखिए, इसको आपको खींच के नहीं सिलना है, मीडियम सिलना है ताकि ये खिंचाव ना आए पहनने पे। ये देखिए धागा अगर आप खींचते हुए सिलेंगे तो खिंचाव आएगा। ये देखिए ऐसे हमने बिल्कुल नॉर्मल सिला है और ये दोनों सॉक्स एक ही तरीके से बनेंगे, इसमें कोई चेंज नहीं है, सेम तरीके से किसी भी पैर की आप पहन सकते हैं इधर उधर करके, क्योंकि सेम बनती है ये। देखिए सिल गया। यहाँ पे अब हम एक बार और पक्का कर देंगे इस बूल से, ताकि ये वाली बूल यहाँ से कटने पे खुले नहीं।